नमो नमः। नमस्कार साथियों, फुगाट गुरुजी चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। मैं murarilalkaushik आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। ये हमारा जो Haryana PGT Sanskrit screening mock test का 15वां भाग है। इससे पहले हम 14 भाग कंप्लीट कर चुके हैं। जिस साथी ने उनको नहीं देखा है तो वो प्लेलिस्ट में जाके देख सकता है। और जो ये सीरीज़ है हमारी, वो स्पेशली जो यूजी ये हरियाणा पीजीटी और यूजीसी नेट को टारगेट करके बनाई जा रही है। जो साथी हरियाणा पीजीटी संस्कृत की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें नेट लेवल का सिलेबस होता है या यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं, तो उन सभी के लिए ये एक सीरीज़ है। तो सभी साथी जो भी नेट से की भी तैयारी कर रहे हैं तो इस सीरीज़ को देखें, साथ में ज्वाइन करें। और इसमें जैसे हमने जो इससे पहले भाग हुआ था 14, तो उसमें हमने सांख्य से संबंधित प्रश्न पूछे थे। तो आज भी हमारा जो है वो सांख्य से संबंधित ही होगा। जैसे हमने पिछली वीडियो में आपको बता दिया था कि हम जैसे 2 या 3 भाग इससे करने का प्रयास करेंगे जिससे कि ये टॉपिक कंप्लीट हो सके हमारा सांख्य। इसके अलावा हम साहित्य और व्याकरण की स्पेशल वीडियो भी कर चुके हैं, लेकिन पता नहीं क्यों जो स्पेशल वीडियोस होती हैं उनमें साथियों का कहीं ना कहीं इंटरेस्ट होता भी है और नहीं भी होता, क्योंकि उनमें एक्सप्लेन का एक रीज़न रह जाता है। क्योंकि जैसे अभी आपके सामने प्रश्न है तो ऐसे कुछ प्रश्न होते हैं उसमें क्या एक्सप्लेन करें, खुद हमें भी यही लगता है। और एक प्रश्न बहुत कम कवर हो पाते हैं अगर ज़्यादा उसमें, अगर तो मैं आपको पहले ही बता, बता देता हूँ कि हम इस पुस्तक से करेंगे, तो कहीं ना कहीं साथ ही मूल पुस्तक को ज़रूर करें। देखो मैं ये नहीं कि हम कहेंगे आप यहीं से सब कुछ हो जाएगा। देखिए मूल पुस्तक का अध्ययन बहुत ज़रूरी है, उसके बिना हम ना तो मॉक टेस्ट दे पाएंगे और ना ही एग्ज़ाम दे पाएंगे। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न नंबर 41 है, न प्रकृति न विकृति क्या वर्तते, अभिमान है बुद्धि पुरुष या कर्मेंद्रियम। इससे पहले हम 40 प्रश्न को कवर कर चुके हैं, तो ये प्रश्न संख्या 41 है आज हमारा। न प्रकृति न विकृति क्या वर्तते अभिमान है पुरुष है बुद्धि या कर्मेंद्रियम। न प्रकृति न विकृति ही पुरुष है, तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन हमारा सही है, न प्रकृति न विकृति क्या वर्तते पुरुष है। प्रोक्षस्य सिद्धि कस्मात् भवति, प्रोक्ष की जो सिद्धि है वो किससे होती है? प्रत्यक्षेण, अनुमानेन, आप्तवाक्येन या शास्त्रेण। प्रोक्षस्य सिद्धि कस्मात् भवति, प्रत्यक्षेण, अनुमानेन। देखो ये प्रश्न जो है वो डायरेक्ट प्रश्न है बिल्कुल, इनमें कुछ भी एक्सप्लेन करने का नहीं है। मैं बार बार कह रहा हूँ आपको, ये डायरेक्ट प्रश्न, अगर हमने मूल प-, पुस्तक पढ़ी है तो हम इनको प्रश्न को यहाँ एक्सप्लेन की हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। इसका हिंदी अनुवाद मैं आपको साथ साथ बता ही देता हूँ। तो प्रोक्षस्य सिद्धि कस्मात् भवति, प्रत्यक्षेण, अनुमानेन, आप्तवाक्येन या शास्त्रेण। तो यहाँ पर क्या होगा, प्रोक्षस्य सिद्धि कस्मात् भवति, आप्तवाक्येन। तो तीसरा ऑप्शन जो है हमारा सही हो जाएगा, आप्तवाक्येन। सत्वगुण है भवति, प्रकाश का है, मोहात्मक है, प्रकृ-, प्रवृत्तिजनक है या गुरु। सत्वगुण है भवति, प्रकाशक, मोहात्मक, प्रवृत्तिजनक या गुरु।
एक बार सभी साथी शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। देखिए आपकी संख्या जो है वो दिन प्रतिदिन कहीं ना कहीं एग्ज़ाम की तिथि पर निर्भर कर रही है। और जो साथी यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं, देखिए हमारे पास अभी हमें समय तो दिखता है, लेकिन कहीं ना कहीं जब एग्ज़ाम नज़दीक आता है तो एकदम से हमारा सब कुछ कवर अप नहीं हो पाता। तो इसलिए ये जो हम डेली आधे घंटे, तीस मिनट, चालीस मिनट या पैंतालीस मिनट की जो सीरीज़ कर रहे हैं, इसके लिए तो आप समय कम से कम निकालिए, इसको पूरा देखें। और साथ साथ अगर हम पार्टिसिपेट करते हैं, कई साथी काफ़ी हैं जो सैकड़ों साथी तो ऐसे हैं जो वीडियो को बाद में देखते हैं, लेकिन फिर भी अगर लाइव टेस्ट में हम पार्टिसिपेट करें तो कहीं ना कहीं हमें खुद को परखने का मौका भी मिलता है। तो सत्वगुण है बहुत ही प्रकाश का, यहाँ पर पहला ऑप्शन जो हमारा सही हो जाएगा, सत्वगुण होता है प्रकाशक। रजोगुण है बहुत ही उपष्टंबक है, लघु आवरणक है या मोहात्मक है। रजोगुण होता है, देखो सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण, इन तीनों के बारे में बता दें क्योंकि इनमें से कहीं ना कहीं प्रश्न आ जाता है हमारे सामने कि सत्वगुण होता है जो हमने पढ़ा है प्रकाशक, रजोगुण क्या होता है उपष्टंबक, लघु आवरणक या मोहात्मक। और इससे अगला ही प्रश्न होगा तमोगुण वर्तते, प्रकाश का है, मोहात्मक है, चंचल है या उपष्टंबक है। सीधा याद कर लीजिए कि सत्वगुण जो है वो प्रकाशक है, रजोगुण जो है वो क्या है, तो वो है उपष्टंबक। तो यहाँ पर हमारा पहला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, उपष्टंबक है। और अगला प्रश्न है तमोह गुण वर्तते, तमोगुण होता है प्रकाशक, मोहात्मक, चंचल और उपष्टंबक। ये दो हम पहले ही देख चुके हैं, ये सत्व है और ये रज, और इसके अलावा आप कौन से दो ऑप्शन बचते हैं हमारे सामने, चंचल है और मोहात्मक है, क्योंकि इन दो में से तो हो ही नहीं सकता है। तो तीस सेकंड ऑप्शन हमारा यहाँ पर होगा मोहात्मक है। देखिए तीनों याद कर लीजिए, सिर्फ डिटेल इसका एक्सप्लेनेशन यही है, सत्वगुण प्रकाशक, रजोगुण उपष्टंबक और तमोगुण मोहात्मक। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो है वो सेकंड सही है, हमसे तमोगुण पूछा गया है। अगला प्रश्न है अहंकारस्य उत्पत्ति कस्मात् भवति, अहंकार की जो उत्पत्ति है वो किससे होती है, महत, प्रकृति, षोडश गणकात या पंच महाभूतेभ्य है। अहंकार की जो उत्पत्ति है वो किससे होती है, महत, प्रकृति, षोडश गणकात या पंच महाभूतेभ्य है। और जिस साथी ने अभी तक टेलीग्राम और इंस्टा को नहीं ज्वाइन किया है, ज्वाइन कर लें। तो अहंकारस्य उत्पत्ति होती, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन होगा महत। पहला ऑप्शन जो हमारा सही जाए, अहंकार की उत्पत्ति होती है किससे, महत। तो पहला ऑप्शन हमारा सही है। का बुद्धि अभिमान है, अध्यवसाय है, मिथ्या ज्ञानम या मुक्ति ही। बुद्धि क्या है, अभिमान, अध्यवसाय, मिथ्या ज्ञान या मुक्ति।
बुद्धि क्या है? अध्यवसाय है। सेकंड ऑप्शन जो है यहाँ सही है। साथियों कुछ समस्या तो नहीं है यहाँ पर, एक्सप्लेन कुछ यहाँ तो नहीं चाहिए ना आपको। ये डायरेक्ट पर्सन है, इनमें कुछ भी एक्सप्लेन करने का नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूँ। फिर भी कुछ साथी लिखते रहते हैं एक्सप्लेन नहीं करते आप, एक्सप्लेन कीजिए। तो अब क्या एक्सप्लेन करें, मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्या चाहते हैं उस प्रश्न से। जो डायरेक्ट प्रश्न है उसमें भी क्या एक्सप्लेन होगा। ज्ञानेन्द्रियाणि कति भवन्ति, ज्ञानेन्द्रिय कितनी होती हैं? द्वे, त्रीणि, चत्वारि या पंच। देखो ऐसे प्रश्न हैं, फिर भी मैं कई बार आप लोगों के लिए छोड़ देता हूँ कि उसमें कितने भाग हैं, कौन कौन से हैं, या आपको आप बताते हो या फिर उसमें मैं बता देता हूँ। ये प्रश्न तो मान भी लेते हैं हम कि हाँ एक्सप्लेन है कि जैसे हमें कोई किसी के भाग पूछे गए हैं तो हमें एकदम से दिमाग में नहीं आते, अगर हम उसको वीडियो में बता दें तो आप लोग समझ जाते हैं। या कई बार मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ तो काफ़ी साथी आंसर लिख भी देते हैं, लेकिन कुछ उसमें कुछ लिखे हुए आंसरों को भी ना पढ़ते हैं और ना ही उनको लाइक करते हैं। मैंने कहा कि आप किसी जो भी साथी आंसर लिख रहा है उसको भी आप लाइक करने का प्रयास करें। ज्ञानेन्द्रियाणि कति भवन्ति, ज्ञानेन्द्रियाँ कितनी होती हैं? तो यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? यहाँ पर होगा हमारा फोर्थ ऑप्शन, पंच ज्ञानेन्द्रिय कितनी होती हैं? पांच। और वो कौन कौन सी हैं? चक्षु, घ्राण, रसना, श्रोत्र और त्वक। ये जो है पांच ज्ञानेन्द्रिय होती हैं, चक्षु, घ्राण, रसना, श्रोत्र और त्वक। कर्मेंद्रियाणि कति भवन्ति, कर्मेंद्रियाँ कितनी होती हैं? चत्वारि, पंच, सप्त या षट। कर्मेंद्रियां भी जो हैं पांच होती हैं। तो यहाँ पर हमारा जो सेकंड ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, कर्मेंद्रियाणि भवन्ति पंच। कौन कौन सी होती हैं? वाक, पाणि, पाद, पायु और उपस्थ। पंच कर्मेंद्रिय कौन कौन सी? वाक, पाणि, पाद, पायु और उपस्थ। ये जो है वो पांच कर्मेंद्रिय होती हैं। तो यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो सही होगा, पंच। जन्म मरण करणानाम इति कारिकायां पुरुषस्य किं संसाधितम? एकत्वं, बहुत्वं, नित्यत्वं या सर्वज्ञत्वं। जो जन्म मरण करणानाम जो कारिका है उसमें पुरुष का क्या संसाधित किया गया? एकत्व, बहुत्व, नित्यत्व या सर्वज्ञत्व। ये प्रश्न पहले भी पूछा गया है, लेकिन प्रश्न वहाँ कुछ और था जो हमने भाग एक किया है। तो ऐसे ही प्रश्न को कई बार घुमा के पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर जो है जन्म मरण करणानाम, ये जो कारिका ये क्या है? जन्म मरण करणानाम प्रतिनियमाद युग प्रवृत्तेश्च पुरुष बहुत्वम सिद्धम त्रैगुण्य विपर्याश्चैव। तो पुरुष बहुत्वम सिद्धम यानी कि बहुत्व, तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन जो है हमारा सही हो जाएगा, पुरुष बहुत्वम सिद्धम। संसाद, ये तो सेकंड ऑप्शन सही है कि इसका अर्थ क्या है, जो कारिका है कि जन्म, प्रत्येक मनुष्य के जन्म मरण एवं इंद्रिय जो है पृथक पृथक होते हैं। सभी मनुष्यों की किसी कार्य में एक साथ प्रवृत्ति न होने से तथा पुरुषों में सत्व रज तथा तम जो तीनों गुणों के भेद से उसमें एकत्व की सिद्धि नहीं होती है। तो इसलिए पुरुषों क्या है उसमें बहुत्व का प्रतिपादन होता है, अतः जो पुरुष है वो अनेक है। तो यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। तो ये कारिका थी हमारी जन्म मरण करणानाम प्रतिनियमाद्युग प्रवृत्तेश्च पुरुष बहुत्वम सिद्धम त्रैगुण्य विपर्याचेव। तो यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन सही है। प्रमेय सिद्धि कस्मात् भवति? प्रमेय सिद्धि जो किससे होती है? तत्वज्ञानात्, प्रमाणात्, संशयात् या लक्षणात्। प्रमेय सिद्धि प्रमाणाधि। तो यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन सही है, प्रमेय सिद्धि प्रमाणाधि। जो अर्थात क्या इसका अर्थ है कि प्रमेय की जो सिद्धि है वो प्रमाण के द्वारा होती है। किसी भी वस्तु की सिद्धि के लिए लक्षण या प्रमाण की आवश्यकता होती है। तो वाचस्पति मिश्र जी कहते हैं कि प्रमाण वह चित्तवृत्ति है जिसका मनुष्य निश्चित रूप से ज्ञात हो रहा है, जो बाधित होने वाला न होता, पूर्व से ज्ञात न रहा हो, अतः प्रमाण के द्वारा यथार्थ ज्ञान किया जाता है। सांख्य कारिका में प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द जो ये तीन प्रमाण हैं, इनके द्वारा 25 तत्वों की सिद्धि की गई है। तो यहाँ पर हमारा जो है वो सेकंड ऑप्शन सही होगा, प्रमेय सिद्धि प्रमाणादि। तो सेकंड ऑप्शन सही है। जन्म जन्म कथांत संबंधो कस्मात् भवति? अपरिग्रह स्थैर्यात्, यमात्, आसनात् या ध्यानात्। जन्म कथनांत संबोधः कस्मात् भवति? अपरिग्रह स्थैर्यात्, यमात्, आसनात् या ध्यानात्। तो यहाँ पर हमारा जो है पहला ऑप्शन सही होगा, अपरिग्रह स्थैर्यात्। पहला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रकृतेः अनुपलब्धि कथम भवति? अतिदूरात्, सामीप्यात्, सौक्ष्म्यात् या इंद्रिय घातात्। प्रकृतेः अनुपलब्धि कथम कथम भवति? अतिदूरात्, सामीप्यात्, सौक्ष्म्यात् या इंद्रिय घातात्। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सही होगा सौक्ष्म्यात्। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न है, प्रकृतेः किम कार्यम? पुरुषः, महदादि, प्रमाणादि या बंधनादि। प्रकृति का क्या कार्य है? पुरुष, महदादि, प्रमाणादि या बंधनादि। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सही होगा महदादि। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर सही है। असदकरणात्मकस्य सिद्धि क्रियते सत्कार्यस्य, असत्यकार्यस्य, विवर्तस्य या संघातस्य। असदकरणात् कस्य सिद्धि क्रियते? सत्करणात् असत्करण से किसकी सिद्धि की जाती है? सत्कार्यस्य, असत्कार्यस्य, विवर्तस्य या संघातस्य। असत्करण से किसकी सिद्धि करनी चाहिए? सत्कार्य की, असत्कार्य की, विवर्त की या संघात की।
तो यहाँ हमारा ऑप्शन हो जाएगा असत्करणात् कस्य सिद्धि क्रियते, तो वो है सत्कार्यस्य। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही है, सत्कार्यस्य। द्रष्टृत्वं कस्य कृते सिद्धं? प्रकृतेः अहंकारस्य पुरुषस्य या शरीरस्य। द्रष्टृत्वं कस्य सिद्धे कृते सिद्धं? प्रकृतेः अहंकारस्य पुरुषस्य या शरीरस्य। देखो जो साथियों पीडीएफ के लिए अभी कुछ साथियों टेलीग्राम पर क्वेश्चन है, जैसे पीडीएफ है वो साहित्य और व्याकरण की उपलब्ध हो चुकी है, और जो इसके हमारे अभी फ़िलहाल जो चल रहा है तो सांख्य की भी जैसे ही कंप्लीट होगी हमारी जितने भी क्वेश्चन इसमें हम करेंगे इन सभी की जो पीडीएफ है वो भी अवेलेबल करवा दी जाएगी। और बाकी जो कुछ पीडीएफ अभी बची हुई हैं पुरानी जो अभी अवेलेबल नहीं करवा पाए हैं, धीरे धीरे उनको अवेलेबल करवाने का प्रयास करेंगे। तो द्रष्टृत्वं कस्य कृते सिद्धम, तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा पुरुषस्य। तो तीसरा ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही है, पुरुषस्य। कर्ता इव उदासीनः पुरुषः कथम भवति? प्रकृतेः संयोगात्, प्रकृतेः क्रियात्वात्, प्रकृतेः नित्यत्वात् या प्रकृतेः अज्ञातत्वात्। कर्ता इव उदासीनः पुरुषः कथम भवति? तो वो होता है प्रकृतेः संयोगात्। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा, प्रकृतेः संयोगात्। ज्ञाने बुद्धे रूपम वर्तते सात्विकम राजसम तामसम या भ्रमात्मकम। भ्रमात्मकम। ज्ञाने बुद्धे रूपम वर्तते सात्विकम राजसम तामसम या भ्रमात्मकम। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन होगा सात्विकम। पहला ऑप्शन जो हमारा सही होगा यहाँ पर सात्विकम। ज्ञाने बुद्धे रूपम वर्तते सात्विकम। वैकृते वैकृत अहं, वैकृताद अहंकारात् जायते। सात्विक एकादश का है, प्रकृति तामस मोह है या अभिमान है। वैकृत अहंकाराद जायते तो होगा सात्विक एकादश का। तो यहाँ पर हमारा प्रथम ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, वैकृत अहंकाराद जायते सात्विक एकादश का है। उभयात्मकम इंद्रियम किम भवति? मनः, बुद्धि, चक्षु या उपस्थम। उभयात्मक इंद्रिय कौन सी होती है? मन, बुद्धि, चक्षु या उपस्थ। तो यहाँ हमारा आंसर होगा मन है। उभयात्मकम इंद्रियम किम भवति? मन है। अंतःकरणम कतिविधम भवति? अंतःकरण कितने प्रकार का होता है? द्विविधम, त्रिविधम, पंचविधम या सप्तविधम।
अंतःकरणम त्रिविधम भवति, तो यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। प्रधान पुरुषानंतरम सूक्ष्म किम विशिनष्टि बुद्धि अहंकार मनः या अभिमान है। प्रधान पुरुषानंतरम सूक्ष्म किम विशिनष्टि बुद्धि अहंकार मनः या अभिमान है। प्रधान पुरुषानंतरम सूक्ष्म बुद्धि विशिनष्टि, तो यहाँ पर हमारा प्रथम पहला ऑप्शन जो है वो सही है। निराश्रयम लिंगम विना विशेषे कीदृशम न तिष्ठति, चित्रम यथा आश्रयमृते धनम विना सुखम ज्ञानेन्द्रम विना मोक्षम या वायु विना तेज है। निराश्रयम लिंगम विना विशेष ही कीदृशम न तिष्ठति। निराश्रयम लिंगम विना विशेष ही कीदृशम न तिष्ठति चित्रम यथा आश्रयमृते, तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही है। ऊर्ध्वगमनम कस्मात् भवति, धर्मेण धनेन कर्मणा या तेजसा। ऊर्ध्वगमनम कस्मात् भवति, ऊर्ध्वगमन जो है किससे होता है? धर्म से, धन से, कर्म से या तेज से। ऊर्ध्वगमनम धर्मेण भवति, तो यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही होगा, धर्मेण। बंधः कस्मात् भवति, अज्ञानात् पापात् दानात् या ज्ञानात्। बंधः कस्मात् भवति, अज्ञानात् पापात् दानात् या ज्ञानात्। बंधः अज्ञानात् भवति, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है। संसारस्य प्राप्ति कस्मात् भवति, संसार की जो प्राप्ति है वो किससे होती है? द्वेषात्, राजसादरागात, वैराग्यात या अज्ञानात्। संसारस्य प्राप्ति राजसादरागात भवति, तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन जो है वो सही होगा। सिद्धि कतिधा भवति, सिद्धि कितने प्रकार की होती है? पंचधा, सप्तधा, अष्टधा या नवधा। सिद्धि जो है वो कितने प्रकार की होती है? पाँच, सात, आठ या नौ। तो सिद्धि जो है वो आठ प्रकार की होती है। वो कौन कौन से वो आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताएंगे। सिद्धि जो है वो आठ प्रकार की होती है, कौन कौन सी होती है आठ सिद्धियाँ? रजोगुण है कुत्र तिष्ठति, रजोगुण जो है वो कहाँ रहता है? ऊर्ध्वम, अधः, मध्य या अन्यत्र। जो सत्व, रजस और तमस जो गुण है तो उसमें रजोगुण जो है वो कहाँ रहता है? ऊर्ध्वम, अधः, मध्य या अन्यत्र।
अगर हम क्रम से देखें तो सत्व, रजस और तमस, तो जो रजोगुण है वो मध्य होता है, तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो है वो हमारा सही हो जाएगा, मध्य। प्रधानस्य प्रवृत्ति कस्य कृते भवति? पुरुषस्य विमोक्षार्थम, पुरुषस्य बंधनार्थम, पुरुषस्य अज्ञानार्थम या धनस्य लाभार्थम। प्रधानस्य प्रवृत्ति कस्य कृते भवति? प्रधान जो प्रवृत्ति है वो किसके लिए होती है? पुरुषस्य विमोक्षार्थम, पुरुष के विमोक्ष के लिए, पुरुषस्य बंधनार्थम बंधन के लिए, पुरुष के अज्ञान के लिए या धन के लाभ के लिए। तो वो होगा पुरुषस्य विमोक्षार्थम। तो पहला ऑप्शन जो सही होगा, प्रधानस्य प्रवृत्ति कस्य कृते भवति? पुरुषस्य विमोक्षार्थम। क्या बध्यते मुच्यते च? प्रकृति, पुरुषः, अहंकार या देह। कह बध्यते मुच्यते च? प्रकृति, पुरुषः, अहंकार या देह। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सही होगा प्रकृति ही। पहला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, कह बध्यते मुच्यते च प्रकृति ही। कैवल्यम कह प्राप्नोति? शरीरम, पुरुषः, इंद्रियम या अहंकार है। कैवल्यम क्या प्राप्नोति? शरीर, पुरुष, इंद्रिय या अहंकार। कैवल्यम प्राप्नोति पुरुष है। तो सेकंड ऑप्शन जो है वो सही है हमारे यहाँ पर, कैवल्यम क्या प्राप्नोति? पुरुष है। कपिल मुनि कस्मै सांख्य ज्ञानम दत्तवान। कपिल मुनि जी ने किसके लिए सांख्य ज्ञान को दिया? ईश्वर कृष्णाय, आसुर्ये, व्यासाय या विज्ञान भिक्षवे। कपिल मुनि कस्मै सांख्य ज्ञानम दत्तवान? ईश्वर कृष्ण, आसुर्य, व्यासाय या विज्ञान भिक्षवे। जो ऐतिहासिक दृष्टि से सांख्य दर्शन के जो है प्रवर्तक जो है वो कपिल कहे जाते हैं, किंतु जो कपिल नामक व्यक्ति है वह एक नहीं अनेक थे। इसमें से जो किस कपिल ने सांख्य शास्त्र का प्रणयन किया इसमें काफ़ी मतभेद है। शंकराचार्य ने ब्रह्मसूत्र भाष्य में दो कपिलों का निर्देश किया हुआ है, एक सांख्य प्रवर्तक और दूसरा वासुदेव नामक कपिल। वाचस्पति मिश्र ने सांख्य तत्व कौमुदी में सृष्टि के प्रारंभ में जो आदि विद्वान भगवान कपिल का उल्लेख किया है और भागवत में कहा गया है पंचमः कपिलो नाम। इस श्लोक में जो कवि कपिल को सांख्योपदेष्टा कहा जाता है और कपिल के अगर यहाँ पर सांख्य प्रवर्तक जो कपिल हैं वो उस युग पुरुष हैं जो निसंदेह ऐतिहासिक ही थे। कपिल के शिष्य थे आसुरी, आसुरी के शिष्य थे पंचशिख। तो यहाँ पर कपिल जी के शिष्य पूछा गया तो वो है आसुरी। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन हमारा सही है। और अगर आसुरी के शिष्य थे पंचशिख।
और जैगीषव्य जो है वो पंचशिख के शिष्य थे। और देवल और वार्षगण्य भी सांख्य के आचार्य थे। तथापि सांख्य दर्शन के इतिहास में ईश्वर कृष्ण का नाम बड़े आदर के साथ लिया जाता है। अतएव जो श्री कृष्ण ईश्वर कृष्ण के द्वारा सांख्य कार्य का सर्वाधिक पठन पाठन में ग्राह्य की जाती है। तो यहाँ पर जो है कपिल के शिष्य थे आसुरी, आसुरी के शिष्य पंचशिख और जैगीषव्य जो है वो पंचशिख के शिष्य थे। तो यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन सही है। यहाँ पर हमसे कपिल मुनि जी के शिष्य के किसको उन्होंने सांख्य ज्ञान दिया उसके बारे में पूछा गया है, तो उन्होंने दिया था आसुरी। अगला प्रश्न, सांख्यस्य प्रवर्तक क्या आसीत्? सांख्य के प्रवर्तक कौन है? पतंजलि, कपिल, कणाद या जैमिनी? तो ये प्रश्न पहले हो चुका है कि यहाँ पर किसके सांख्य के प्रवर्तक कौन है, जो हमने लास्ट प्रश्न में भी अभी आपको बताया कि सांख्य के सबसे पहली लाइन हमारी पंक्ति यही थी कि जो इसके प्रवर्तक थे, लेकिन वो कौन से थे उसमें मतभेद है, एक हैं दो, कई नाम आते हैं उनके। तो यहाँ पर सांख्य के प्रवर्तक जो हैं वो कपिल जी हैं। तो सेकंड ऑप्शन जो है हमारा सही होगा यहाँ पर, सांख्य से प्रवर्तक है क्या आसीत? कपिल है। तत्व वैशारदी टीका है रचयिता का है। जो तत्व वैशारदी टीका है उसके रचयिता कौन है? वाचस्पति मिश्र है, वात्सायन है, पतंजलि या व्यास है? तो तत्व वैशारदी जो टीका है, जो तत्व वैशारदी टीका है वो किसकी रचना है यहाँ पर? वाचस्पति मिश्र, वात्सायन, पतंजलि या व्यास। इससे पहले हम जो वाचस्पति मिश्र जी की एक टीका की हम बात कर चुके हैं। अगर हम यहाँ पर सांख्य कारिका की टीकाएं की टीकाओं की बात करें तो उनमें जैसे माठरवृत्ति है, युक्ति दीपिका है, गौड़पाद भाष्य है, जयमंगला है, तत्व कौमुदी है। तो यहाँ पर हमसे तत्व वैशारदी टीका पूछा गया है। तत्व वैशारदी टीका जो है वो किसकी रचना है? तो वो है वाचस्पति मिश्र जी की। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन जो हमारा सही होगा वाचस्पति मिश्र जी की रचना है तत्व वैशारदी टीका। योग सूत्र भाष्य रचयिता का है। योग सूत्र भाष्य के रचयिता कौन है? पतंजलि ही, व्यास है, वात्सायन है या वाचस्पति मिश्र है? योग सूत्र भाष्य रचयिता का है पतंजलि ही, व्यास है, वात्सायन है और वाचस्पति मिश्र है। योग सूत्र भाष्य के रचयिता जो हैं वो हैं व्यास जी। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन हमारा सही है, व्यास है। योग सूत्र भाष्य रचयिता क्या है? व्यास है। अगला प्रश्न है, पातंजलि योग दर्शन से आदौ सूत्रम वर्तते। पातंजलि जो योग दर्शन है उसका जो प्रारंभ सूत्र है वो कौन सा है? अथातो धर्म जिज्ञासा, अथ योगानुशासनम, अथातो ब्रह्म जिज्ञासा या प्रत्यक्षम प्रमाणम। जो पतंजलि योग दर्शन है उसका प्रारंभिक जो सूत्र है वो कौन सा है? अथातो धर्म जिग-, धर्म जिज्ञासा, अथ योगानुशासनम, अथातो ब्रह्म जिज्ञासा या प्रत्यक्षम प्रमाणम। तो पतंजलि जो योग दर्शन है उसका जो प्रथम जो है सूत्र है वो है अथ योगानुशासनम। तो यहाँ पर हमारा पहला ऑप्शन जो है, सॉरी दूसरा ऑप्शन जो है हमारा सही होगा, अथ योगानुशासनम। योग समाधि केन उक्तम? भोजेन, वाचस्पतिना, व्यासदेवेन या विज्ञान भिक्षुणा। योग समाधि जो है किसके द्वारा कही गई है? भोज, भोजेन, वाचस्पतिना, व्यासदेवेन या विज्ञान भिक्षुणा।
योग समाधि जो है वो व्यास देव जी के द्वारा कही गई है, तो यहाँ पर हमारा थर्ड ऑप्शन जो है वो सही होगा, व्यास देवेन। व्यास देवेन चित्त भूमिया कतिधा प्रोक्तः, एकम, त्रयः, चत्वारः या पंच। व्यास जी के द्वारा जो चित्त भूमि है वो कितने प्रकार की कही गई हैं? एक, तीन, चार या पाँच। व्यास देवेन चित्त भूमि है पंच प्रोक्तः, तो यहाँ पर हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही है, पंच। व्यास जी के द्वारा चित्त भूमि तो कितने प्रकार कही गई हैं? तो वो है पांच प्रकार की। पतंजलिना योगस्य लक्षणम उक्तम। पतंजलि जी के द्वारा जो योग का लक्षण कहा गया है, योग है संयोग है, योग है कर्मसु कौशलम, योग है चित्त वृत्ति वृत्ति निरोध है या योग है मोक्षप्रद है। इनमें से जो कौन सा लक्षण है वो पतंजलि जी के द्वारा कहा गया है? योग है संयोग है, योग है कर्मसु कौशलम, योग है चित्त वृत्ति निरोध है या योग है मोक्षप्रद है। तो पतंजलि जी जी के द्वारा जो योग का लक्षण जो कहा गया है वो है योग चित्त वृत्ति निरोध है। यहाँ पर हमारा जो थर्ड ऑप्शन है वो सही होगा। कति वृत्ति है भवंती, वृत्तियाँ कितनी होती हैं? त्रय, चत्वारः, पंच या षट। वृत्तियाँ जो हैं वो कितनी होती हैं? तीन, चार, पाँच या छः। और जिस साथी ने अभी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया डिस्क्रिप्शन में जाकर उसको फॉलो कर सकता है। और जो प्रश्न आपको पूछे जा रहे हैं उन प्रश्नों का आप आंसर करने की कोशिश करें। एक ही साथी जो बार बार प्रश्नों के आंसर रिपीट हो कर रहे हैं, लेकिन बाकी को कहीं भी उससे फीडबैक नहीं मिल रहा है, पता नहीं क्यों। तो जो बाकी साथी भी हैं जो आंसर आपको वीडियो में पूछे जा रहे हैं उनका आंसर आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें। कति वृत्ति है भवंती। जो लास्ट वीडियो में जो प्रश्न पूछे गए थे उसके द्वारा रेखा जी के द्वारा आंसर किया गया। जैसे यहाँ पर प्रत्यक्ष अनुमान और शब्द ये बताए गए हैं कि सांख्य दर्शन में प्रमाण जो है तीन हैं, कौन कौन से? प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द। इनके साथ में उन्होंने जैसे प्रतिविषय व्यवसाय दृष्टम प्रत्यक्षम लिंग लिंगी पूर्वकम अनुमानम और आप श्रुति आप्तवचनम। तो इस तरह से। और बाकी जो आंसर है वो है यहाँ पर रेखा जी के द्वारा है, पच्चीसवें प्रश्न का है पूर्ववत, शेषवत, सामान्यतः दृष्टि, ये तीन प्रकार के अनुमान होते हैं। और कर्ण के तेरह प्रकार, पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय, बुद्धि, मन और अहंकार। और सुमन जी के द्वारा आंसर किया गया कि जो कारण है वो तेरह हैं, दस बाह्य कर्ण और तीन अंतःकरण। तो इस तरह से आप अपने प्रश्न के आंसर दें, डिटेल में लिखें, जिससे कि कहीं ना कहीं आपकी भी उस प्रश्न की रिवीजन हो, पुनरावृत्ति हो बार बार आपके दिमाग में। तो कति वृत्ति है भवंती, यहाँ पर हमारा कौन सा आंसर है उसको आप बताएंगे आंसर के अंदर कि वो मैं बताऊँ आपको कितनी है और आप उनके नाम बताएंगे हमें। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा पंच, जो थर्ड ऑप्शन है ये सही है। यहाँ पर हमारा पंच, कति वृत्ति है भवंती पंच।
और कल के लिए जो एक प्रश्न है वो है योग दर्शन कति प्रमाणानि, योग दर्शन में कितने प्रमाण हैं, द्वयम, त्रीणि, चत्वारि या पंच। तो इसको आप अपना डिटेल से आंसर दें। और ये प्रश्न संख्या इक्यासी है, इससे आगे के प्रश्न हम करेंगे जिससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि कल की जो वीडियो किस पर आधारित होगी। तो सभी साथी अपना आंसर जो है कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें। ऑफलाइन जो है कमेंट सेक्शन उसके अंदर जवाब दें, लाइव चैट के अंदर आप अपने आंसर ना दें। और प्रश्न को ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल से लिखने का प्रयास करें। जैसे मैं आपको पिछली कुछ वीडियो में प्रश्न के आंसर जो साथियों के द्वारा दिए जा रहे हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इस तरह सभी साथी अपने प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करें। तो साथियों आपको ये वीडियोस कैसी लग रही हैं, आप अपना वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें जो न्यू साथी हैं, और कमेंट सेक्शन में आप अपने सुझाव देते रहें और वीडियो को लाइक करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो भी आपके स्टडी रिलेटेड ग्रुप हैं, और अपनी संख्या को इम्प्रूव करें। तो धन्यवाद सभी साथियों का। शुभ रात्रि।